गाइस क्या हाल चाल है, आप सभी को दिल से वेलकम करते हैं fakepixel skyblock की एक और नई वाले वीडियो पर। इस वाले एपिसोड में हम लोग ग्राइंड करने वाले हैं dungeons और साथ ही साथ बहुत सारे बंदे हैं जो ये जो मैं कंट्रोल यूज कर रहा हूँ, आप लोग जब यूज कर रहे थे तो कुछ बग या कुछ तो एरर आ जा रहा था, वो लोड नहीं हो रहा था। बहुत सारे बंदे मुझे काफ़ी ज़्यादा दिनों से जो है वो बोल रहे थे। सो मैं इसका एक सॉल्यूशन जो है वो निकाल लिया हूँ, बट, uh, मुझे थोड़ा सा समय चाहिए। मैं अगेन कल या परसों गैस आपको ना डिस्कॉर्ड पर अगेन कंट्रोल का लिंक दे दूंगा, uh, जो ये है ठीक है फाइल, वो आप एक बार ज़रूर चेक कर लेना। ओके, और अभी जो राइट नाउ आप चेक कर रहे थे वो भी प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना कि ये आप कौन से माइनक्राफ्ट वर्जन पर कर रहे थे। शायद से मुझे जहाँ तक लगता है ये जो लिंक, अ, कंट्रोल है ये फाइल सिर्फ और सिर्फ 1.8.9 पे ही सपोर्ट करेगा। ओके, अगर आप इससे ऊपर वाला वर्जन पर, अ, ट्राई कर रहे थे शायद से, तो शायद से काम नहीं करेगा, बट देखते हैं एक, अ, सॉल्यूशन मिला है, मे बी अगर वो काम करे तो अच्छी बात है, और नहीं करे तो फिर ये देख लो जैसे कंट्रोल है वैसे ही आपको मैनुअली एक एक करके करना होगा। बट देखते हैं ना गाइस, अ, मैं कल, कल या परसों आपको एक लिंक, अ, फाइल दूंगा, वो आप एक बार ट्राई करना, इसके बाद मुझे बताना कि हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। सो हम लोग ग्राइंड करने वाले हैं dungeons, एक बार देख लेते हैं ये भाई साहब के हाथ में, आ, सॉरी इन्वेंट्री पर क्या है। ओके पूरा स्टेक है guys, soul flow. Okay, आ, सो मुझे लग रहा है एक मिलियन यहाँ पर शायद से 2 मिलियन तक पैसा मुझे दे सकता है, या फिर एक मिलियन, एक मिलियन तो पक्का देने ही वाला है जहाँ तक मुझे लग रहा है। आ, सो ये अभी फ़िलहाल तो ये सब कुछ नहीं करेंगे। बाकी इन्वेंट्री की बात करें तो यहाँ पर कल हम लोगों ने ग्राइंड किया था, तो देख लो लाइट रोटन हेलमेट, आ, ये है ब्रूच, आ, साथ ही साथ अल्टीमेट जेरी का ये एक बुक है, और फेदर फॉलिंग का 6 वाला बुक है। तो फेदर शायद से मुझे लग रहा है बूट पर लग सकता है क्या, एक बार प्लीज़ मुझे बताना। ओके, बाकी वैसे बाद में तो काम देगा फेदर फॉलिंग, बट अभी के लिए हम लोग इसे dungeons वाला जो आइटम है शायद से यहीं पर था। जस्ट ए सेकेंड, मुझे लग रहा है ये dungeons वाला हम लोगों ने, हाँ जी यहीं पर रखा हुआ था। तो ये सभी चीज़ें को देख लो, dungeons वाला जो भी है ये सब मैं यहाँ रख दे रहा हूँ। और साथ ही साथ इसके बाद ये गोल्डन पाउडर भी भाई काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर काम देता है। ओके, यहाँ पर, अ, क्राफ्टर एमसी में तो भाई काफ़ी ज़्यादा रेयर है, बंदे पागल होते रहते हैं इस गोल्डन के लिए। आ, इसके अलावा बाकी ऐसे तो कुछ भी चीज़ें नहीं है। चलो हम लोग, आ, dungeons हब पर चलते हैं। इसकी बाद गाइज, अच्छा जो भी बंदे न्यू हैं इनकेस अगर आपको नहीं पता है तो dungeons में बहुत सारी चीज़ें पैसा वगैरह भी अर्न कर सकते हो ये आइटम बना के। जैसे होता है ना कि द एंड के लिए अलग आइटम होता है या फिर, लेकिन वो सब आप यूज कर सकते हो। बट अधिकतर जो आइटम होते हैं dungeons वाले वो सभी के सभी काफ़ी ज़्यादा ओपी वाले होते हैं, उसका डैमेज वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा एज कम्पेयर टू नॉर्मल जो शॉर्ट वगैरह होता है उनसे हाई होता है। ओके, सो आप चाहे तो कर सकते हो, जो कि जैसे नॉर्मल स्लेयर इम्पोर्टेंट जितना होता है वैसे dungeons वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इस गेम का छोटा सा एक रूल है, मैं भी अगर आप न्यू हो तो आप, अगर आपको नहीं पता है तो सिंपल ये सारे के सारे फ्लोर है, जितने हाई लेवल आप फ्लोर जाओगे उतना आपका कैटाकॉम्स लेवल चाहिए होता है। जैसे कि कॉम्बाट लेवल होता है वैसे ही आप स्लेयर कर सकते हो। ऐसा नहीं कि एक किया इसके बाद दो कर सकते हैं, फिर तीन, फिर चार, ऐसा नहीं। इसके लिए भी वो कलेक्शन अगर आपका कैटाकॉम्स केबल नहीं उतना पहुँचे रहेगा तो आप ये सब खेल नहीं सकते हो। बाकी नॉर्मल जितना आए आप हाई लेवल जाओगे उतना तो आप यहाँ पर बॉस वगैरह को अच्छा से अच्छा बॉस पाओगे। अभी हम लोग पार्टी खोज नहीं रहे हैं, हम लोग पार्टी क्रिएट कर रहे हैं। फाइंड पार्टी पे जाना हुआ। इसके बाद अगर मान लो यहाँ पर कोई पार्टी में ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि ध्यान रहे आप सोलो dungeons नहीं खेल सकते हो जहाँ तक मुझे पता है। ओके, दो आदमी मिनिमम होना चाहिए। हम लोग एक न्यू क्यू स्टार्ट करते हैं, मतलब हम लोग खुद का पार्टी क्रिएट करते हैं। स्टार्ट ए न्यू क्यू करूँगा। सेलेक्ट फ्लोर की बात करें तो फ्लोर में थर्ड फ्लोर ओके अभी तक अनलॉक नहीं हुआ है। You don't meet the requirement, शायद से मेरा कैटाकॉम्स अभी तक नहीं पूरा हुआ है, तो मैं फ्लोर टू ही सेलेक्ट करूंगा। साथ ही साथ सेट ग्रुप नोट्स कुछ लिखना है या dungeons टाइप जो है वो कितना चाहिए होगा, या फिर यहाँ पर दो होता है लेवल, एक होता है द कैटाकॉम्स और एक होता है मास्टर मोड। तो हम लोग ये सब कुछ भी नहीं करते हैं और इसके बाद कंफर्म करते हैं। थोड़ा सा मुझे वेट करना होगा, यहाँ पर चैट देख सकते हैं, चैट पर आ, मुझे थोड़ा सा देखना होगा, अभी तक कोई बंदा ज्वाइन नहीं हुआ है, आ, अभी तक नहीं हुआ है। थोड़ा सा हम लोग वेट कर लेते हैं। ओके, यहाँ पर एक बंदा आ, आ चुका है, इसका नाम है निंजा पकौड़ी। ओके निंजा भाई क्या बात है। Slash party slash chat P करते हैं। ये बंदा मुझे कुछ तो लिख रहा है। ओके स्लैश, और इसके बाद हम लोग हाई करते हैं। हाँ जी ओके, पार्टी पर हम लोग वैसे आ चुके हैं। एक बंदा ज्वाइन हुआ है, एक आध और बंदा होगा तो अच्छा होगा, वरना फिर दिक्कत हो जाएगा। देख लेते हैं अगर कोई दूसरा बंदा आता है, वरना दो मिनिमम दो बंदे चाहिए होते हैं। एक और बंदा यहाँ पर T name gamer, thank you so much भाई यार ज्वाइन करने के लिए। ये दोनों भाई तीन बंदे अब मुझे लग रहा है हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर फ्लोर टू थ्री थ्री मुझे नहीं लगता है करना चाहिए, फिर कर दें, टू ही करते हैं। वैसे यहाँ पर थ्री मेरा अनलॉक है, बाकी टू का ही मैं रिक्वायरमेंट भरा था तो सिलेक्ट किया। इसके बाद आपको एक लेबल सिलेक्ट करना होता है। ध्यान रहे अगर ये न्यू बंद है तभी मैं बोल रहा हूँ, यहाँ पर कोई भी एक लेबल कर लेना। मैं हीलर पे सिलेक्ट किया, ओके हीलिंग, ताकि इस ये जो dungeons ओ आर बी है इससे अगर मैं क्लिक करूँगा तो मुझे हील देगा। फिर रेडी आपको करना है। बाकी ये सब पांच टोटल एबिलिटी है, कोई भी आप चाहे तो यूज कर सकते हो। ओके तो हम लोगों का गेट खुलू, खुलेगा एक मिनट। और मेरे पास वैसे ये है फायरवेल वन तो नॉर्मल मैं यूज करूँगा सोच रहा हूँ। ऑल राइट, सो हम लोगों का यहाँ पर हो चुका है। मुझे जल्दी से यूज, अ, यहाँ पर फायरवेल यूज करना होगा। बहुत सारे यहाँ पर देख सकते हैं मॉब वगैरह देखने को मिल जाएंगे। ओके, सो यहाँ पर, आ, यू, आ, ये करने के लिए मुझे कहीं ना कहीं अपना एबिलिटी वगैरह यूज करना होगा। यहाँ पर हीलिंग वांड भी है और साथ ही साथ पा-, पावर ओ आर बी भी है। अ, ऊपर में शायद से कोई बॉस था जो कि मुझे बार-बार डैमेज दे रहा था या फिर कुछ तो था। मैं नीचे आ गया हूँ और इसके बाद आपको मार मार के फ्लोर वगैरह जो है वो अनलॉक होते हैं। सो ये चीज़ आपको ध्यान देना होगा। अ, सब मॉब को मार मार के नेक्स्ट गेट खुलेगा, इसके बाद फिर नेक्स्ट गेट, ऐसे ही करते करते आपको यहाँ पर लास्ट जहाँ बॉस स्पॉन होता है वहाँ पर आपको जाना होगा। तो ये यहाँ पर इसे भी हम लोगों ने मार दिया। बाकी और सारे बंदे लोग कहाँ किधर गए, एक बार हम लोग यहाँ पर, अ, जो है, अ, सारे बॉस को मारते हैं। ओके, जैसे ही आप ऐसे पेड़ में कभी भी आना, देख सकते हैं ये है फेरी वाले, क्या नाम है इनका, ओके कोई तो है, कुछ कुछ तो नाम है। अ, अगर आप इन्हें मारते हो तो ये बदले में एक हेल्थ देते हैं। ओके ओके मेरे हाथ पे आ चुका है। ये रिवाइव स्टोन है जो कि आपका रिवाइव का काम करता है। इसके बाद आगे का ओके अभी तक खुला नहीं है, यानी कि बाकी सा, बाकी सारे जितने भी मॉब हैं उन्हें हम लोगों को मारना होगा। ऑल राइट, यहाँ पे है भाई, जल्दी से मैं यहाँ पर फायर वेल वांड यूज करता हूँ। ये सब जब तक एक मिनिमम रिक्वायरमेंट होता है, अगर हम लोग वो मॉब को नहीं मारेंगे तो फिर नेक्स्ट वाला जो हम लोगों का पोर्टल या गेट आप जो भी बोल सकते हैं डोर, वो यहाँ पर अनलॉक नहीं होता है। ओके, सो ये सारे के सारे dungeons वाले मॉब है, चालीस पचास हज़ार वाले। आ, इसके साथ ही मैं फायर वेल वांड भी यूज़ करूँगा क्योंकि ये सब का इनका जो डैमेज है वो अच्छा खासा है, इन्हें आप अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हो क्योंकि जैसे आप लेवल टू आगे जाओगे ना गाइज, वैसे वैसे फिर आपका, अ, जो मॉब का डैमेज है वो इंक्रीज हो जाता है। सो इस वजह से वो अगर मान लो आपको डैमेज देंगे, फिर आप भागोगे भी ना, फिर भी आपको कुछ सेकंड तक अच्छा खासा वो डैमेज, ओ भाई साठ सत्तर हज़ार लाख लाख वाले भी हेल्थ वाले भी हैं। ओके, सो वो जा, दूर जाओगे तब तक भी आपको डैमेज मिलते रहेगा। सो ये थोड़ा सा ध्यान देना होता है। बाकी राइट साइड में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कि अगर आपने की वगैरह लिया है तो अगर आपके पास की है तो वो भी देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ गाइज यहाँ पर आपने डेंजर्स, अ, कितना क्लियर किया वो भी आपको देखने को मिल जाएगा, इनकेस अगर आपको नहीं पता है तो। ऑलराइट, तो हम लोग यहाँ पर बॉस वाले जगह पर आ चुके हैं। ओके, अ, मैं थोड़ा सा छुपता हूँ। इसके बाद यहाँ पर ये जस्ट बॉस स्पॉन हो रहा है। तो जस्ट गाइस मैं यहाँ पर फाइटिंग जो है वो स्किप करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ओके सो फाइनली हम लोगों का बॉस किसी तरीके से मर गया। ओके मर गया मीन्स गाइस यहाँ पर ये जो बॉस है ये यहाँ पर कहीं ना कहीं मैं तो नहीं सका, ये बाकी सारे जो दोस्त हैं हमारे ये सभी जो है वो मुझे हेल्प किए और इस वजह से थैंक यू सो मच दोनों भाइयों को, निंजा और ओके सब चीज़ उठा लिया क्या ये भाई लोगों ने। आ, कोई बात नहीं। यहाँ पर एसेंस वगैरह जैसे कि मैं बात किया था, अनडेड एसेंस और विदर एसेंस ये यहाँ पर हर बार मिलता मिलता है। ओके साथ ही साथ यहाँ पर बहुत सारे बुक्स वगैरह जो हैं वो होते हैं, वो आपको काफ़ी ज़्यादा काम देंगे। नो पेन नो गेन का भी यहाँ पर मुझे बुक मिल चुका है। इसके साथ ही हैवी बूट जो है ये है, ये स्पेशल देखो फेदर फॉलिंग जो है वो फाइव लगा हुआ है। तो ऐसे बहुत सारे धीरे धीरे रिवार्ड्स वगैरह जो है वो आपको मिल जाएंगे। बाकी हाँ एक मिनट, सबसे पहले हम लोग हब पर आते हैं, dungeons के हब पर, और इसके बाद यहाँ पर मैं मेनू थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ। अगर आप कलेक्शन पर जाओगे, आ, इसके बाद dungeons अगर आप जाते हो तो वहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें जो है वो देखने को मिल जाएगी। आ, शायद से मुझे लग रहा है यहाँ पर सामने जाना होगा, इसके बाद होगा कलेक्शन पे। अगर मैं dungeons यहाँ पर दिखाऊं तो आ, यहाँ पर कुछ दिखेगा क्या? आ, नहीं, जो जो मैं बॉस को डिफीट किया हूँ वही सिर्फ आ, जो है वो बॉस दिख रहा है। बाकी हाँ कैटाकॉम्स वगैरह बहुत सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पर आप देख सकते हो। जैसे आप अंदर जाओगे ना, इसके बाद आपको यहाँ पर कैटाकॉम्स का जो लेबल है वो आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी स्किल एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं, शायद से स्किल में हो। सो यहाँ पर ये स्किल पर हम लोगों का है। हीलर अगर मैं यूज करूँगा तो ये शायद से मैक्स 10 लेवल जाता है। तो अभी मेरा छः लेवल प्रोग्रेस पर है ताकि मैं जल्दी जल्दी से हील वगैरह कर सकूं। इंटेलिजेंस अगर आप ज़्यादा चाहिए तो आप मेज वाला ले सकते हैं। इसके साथ ही बर्सर्क, साथ ही साथ आर्चर, टैंक थ्री कुछ भी आप ले सकते हैं। कैटाकम्स यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। मेरा कैटाकम्स अभी जो है वो छः हो चुका है। अब जैसे जैसे इंक्रीज करोगे आपका लाइफ टाइम जो हेल्थ होता है दो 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 ये भी इंक्रीज होते जाएगा। ओके सो यहाँ पर छः में मेरा कुछ होने वाला तो नहीं है। आ, कम से कम यहाँ पर मुझे कैटाकम्स बीस करना होगा तभी जाके लिविड ड्रैगर वाला आपने शॉर्ट सुना होगा, वो सभी चीज़ें जो है वो आप कैटाकम्स नीडेड रहती है तभी जाके आप शॉर्ट वगैरह को आप यूज कर सकते हो। जो भी हो गैस, हम लोगों का एक बार बॉस मर चुका है। आ, इसके अलावा देखते हैं क्योंकि जैसे जैसे अच्छे अच्छे बंदे होंगे तभी आप कर सकते हो। हाँ एक और चीज़, ये जस्ट मैं दिखाने के लिए लगाया था, वैसे इससे मैं स्लेयर और साथ ही साथ आ, ये स्पाइडर और ये आपका वुल्फ, ये सभी स्लेयर ही इससे होगा और इस फायर बेल वांड से। अगर आपको इतना के लिए चाहिए तो इसके लिए काफ़ी ज़्यादा ओपी है, आराम से आप zombie slayer t5 तो करने नहीं सकोगे, लेकिन टी फोर काफ़ी ज़्यादा ईजिली है, आप आंख मूंद के इससे टी फोर का बॉस को मार सकते हो। बाकी स्पाइडर इजी सकोगे, वुल्फ वगैरह आप इजीली सकोगे। ओके, एंडरमैन तो भाई काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है, तो उसके लिए आपको अलग सेट चाहिए होगा। बाकी हाँ, ये सेट जो है वो मैं जस्ट दिखाने के लिए पहना था, इसको हम लोग चेंज कर देंगे क्योंकि dungeons का अलग सेट आता है। सो होपफुली आशा करते हैं गाइज, अगर आप dungeons चालू नहीं किए हैं तो देख के समझ में आ गया होगा। सो आप लोग चालू करो, आ, जैसे स्लेयर होते हैं वैसे ही ये भी है, जो कि इससे आपको अच्छी खासी चीज़ें, अच्छे अच्छे भाई बहुत सारा मतलब ऐसा ऐसा चीज़ है ना जो आप मतलब कि यूज करोगे ना तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद में रहोगे। डैमेज वगैरह तो भाई इसमें बोलो ही नहीं, डैमेज वगैरह भी आप कर सकते हो अगर आपका कैटाकम्स होगा। बहुत सारा ऐसा शॉट है जो आप इजीली नॉर्मल वर्ल्ड पर भी आ, आप उसे यूज कर सकते हो। तो मुझे लगता है आपको ज़रूर से ज़रूर यहाँ पर dungeons करना चाहिए। ओके, सो हम लोग भी स्टार्ट कर दिए हैं, जस्ट मैं अभी रिसेंट दो, दो या तीन दिन से मैं खेल रहा हूँ धीरे धीरे कर करके। ओके, सो चलो गैस मिलते हैं इसी तरीके के और भी बेहतरीन वाले वीडियोज़ के साथ। अभी के लिए good bye and love you all.